सभी विद्वान साथियों को मेरा नमस्कार। दोस्तों, सतीश पुरोहित आप सभी BLO साहिबान का इस यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज वेरिफिकेशन जो है उसकी lastdate है और उम्मीद है सभी साथियों का वेरिफिकेशन जो है वो कंप्लीट हो गया होगा। तो सभी BLO साहिबान को मेरी तरफ से बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं। दोस्तों, अपना काम पूरा हो गया है वेरिफिकेशन का, लेकिन यदि फॉर्म का काम अभी भी चल रहा है, फॉर्म नंबर छः, सात, आठ, आठ क, इसके अलावा फॉर्म नंबर नौ, दस, ग्यारह, जीरो जीरो वन आदि कई प्रकार के दोस्तों फॉर्म होते हैं। तो आप, मुझे उम्मीद है कि आप फॉर्म नंबर छः, सात और आठ से अच्छी तरह से परिचित हो गए हैं, क्योंकि इन तीनों के वीडियो मेरे इस चैनल पर उपलब्ध है। इसके अलावा आप साथियों की बार बार मांग आ रही है कि सर form 001 जो है वो किस प्रकार भरना है। तो दोस्तों, मैं इसमें पूरी जानकारी लेके आया हूँ आपके पास कि फॉर्म नंबर 001 है वो किसका और कैसे भरना है। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको फॉर्म दिखाता हूँ। तो दोस्तों, आप फॉर्म देख पा रहे हो, ये जो फॉर्म ऊपर आपको दिखाई दे रहा है ये फॉर्म जो है अपना 001 है। तो दोस्तों, मैं बता दूं ये फॉर्म जो है वो कब भरा जाता है और किसका भरा जाता है। दोस्तों, जैसे कोई मतदाता है और उसका एपिक नंबर गुम हो गया है या फिर ख़राब हो गया हो, अब जो कोई काम का नहीं रहा, तो उस मतदाता का आप जो है वो दोबारा एपिक बना सकते हो। इसके अलावा उस मतदाता का एपिक बना सकते हो जिसका कोई करेक्शन करे हो, यानी जिनका फॉर्म नंबर आठ भर रहे हो तो उनका भी 001 के द्वारा उसका नया एपिक जारी करवा सकते हो दोस्तों। तो दोस्तों, मैं आठ नंबर के लिए इसलिए कह रहा हूं क्योंकि जो मतदाता के पास पुराना एपिक नंबर है, उस एपिक जो मतदाता के पास पुराना एपिक कार्ड है वो कार्ड जो है वही रहेगा, उसमें कोई संशोधन नहीं होगा। और जो आप फॉर्म नंबर आठ भर रहे हो उसका नया एपिक अपने आप नहीं आएगा दोस्तों, जो फॉर्म नंबर छः भरते हो उन्हीं का नया एपिक बन के आता है। तो आठ नंबर के जो है वो एपिक जो सिर्फ मतदाता सूची जो है उसी में चेंज होते हैं। और यदि आप मतदाता का नया एपिक बनाना चाहते हो जिसका संशोधन हुआ है वो नया एपिक चाहता है, तो आप उसका फॉर्म नंबर 001 भरकर अपनी जो निर्वाचन शाखा है उसमें जमा करा दो। और उसका शुल्क जो है वो पच्चीस रुपये शुल्क उससे लेना है और वो भी अपनी शाखा में इस फॉर्म के साथ जमा देना। तो दोस्तों, मैं सबसे पहले बता दूं आपको कहाँ क्या भरना है। आप सबसे पहले ऊपर कह देख पा रहे हो इसके अंदर, यानी राज्य संघ राज्य क्षेत्र, तो इसमें राज्य का नाम लिखना है। तो मैं जैसे राजस्थान से हूं तो यहाँ राजस्थान लिख दूंगा। इसके अलावा विधानसभा का नाम है नीचे जो दो नंबर कॉलम है कह के नीचे, तो आपकी जो विधानसभा जो है उसका नाम और संख्या, जैसे मेरी विधानसभा की संख्या तेईस है तो मैं इसमें जीरो तेईस और नाम जो है रतनगढ़ कर दूंगा। उसके बाद जिला चूरू आ जाएगा। उसके बाद निर्वाचक का विवरण, दोस्तों इसमें आपको निर्वाचक का विवरण भरना है, निर्वाचक द्वारा भरे जाने के लिए, तो इसमें आपको विवरण भरना है। आप नीचे देख पा रहे हो सेवा में निर्वाचक रजिस्ट्रीकरण अधिकारी, यहाँ आपको लिखना है। जैसे मुझे यहाँ रतनगढ़ लिखना है तो मैं रतनगढ़ लिख दूंगा। उसके अलावा आप देख पा रहे हो घोषणा देख पा रहे हो, यहाँ महोदय महोदया, आप पूरी घोषणा इसको देख पा रहे हो कि डुप्लीकेट एपिक जारी करने के शुल्क के साथ आपका अपना एपिक वापस कर रहा हूँ या कर रही हूँ। यानी कहने का मतलब है जब आप दूसरा एपिक बनाओ तो आपको जो पुराने वाला एपिक है वो जमा कराना होगा, पर यदि अगर गुम हो गया हो तो उस स्थिति में आप जमा कैसे कराओगे। लेकिन इस घोषणा के अंदर आप ये कहोगे कि जब भी मुझे वो पुराना एपिक प्राप्त हो जाएगा तो मैं वो एपिक जो है जमा करा दूंगा। उसके बाद आप कॉलम नंबर एक देखिए, निर्वाचक का नाम, तो यहाँ पर आपको निर्वाचक का नाम लिखना है जिसका एपिक नंबर नया जारी करवाना चाहते हैं। उसके अलावा मूल कार्ड की एपिक संख्या यदि ज्ञात हो तो दोस्तों एपिक संख्या तो आपको अपनी मतदाता सूची में मिल ली जाएगी, तो आप उसका जो पुराना एपिक नंबर है उसकी यहाँ पर आप संख्या लिख दोगे। उसके अलावा उसके संबंधी का नाम लिखना है, पिता का, माता, पति का जो भी नाम है संबंधी का नाम आपको लिखना है। उसके बाद उसका लिंग लिखना है, पुरुष या महिला जो भी है। उसके बाद उसकी जन्म तिथि आपको लिखनी है यदि ज्ञात हो। यदि पूरी तरह से ज्ञात नहीं है तो आप जो उसकी पूरी आयु जो है एक जनवरी 2020 है उसके आधार पर लिख सकते हो। इसके अलावा पता, तो एड्रेस में आपको वही पता लिखना है जो आपकी वोटर लिस्ट में है या मतदाता का जो एड्रेस है। इसके अलावा आप देख रहे हो डुप्लीकेट कार्ड के लिए आवेदन करने का कारण कि मतदाता जो है वो डुप्लीकेट कार्ड का आवेदन क्यों कर रहा है। तो दोस्तों आप लिख सकते हो इसके अंदर चेंज करने के कारण, या फिर एड्रेस चेंज हो गया है, नाम चेंज हो गया है, आयु चेंज हो गई, इसके अलावा यदि गुम हो गया हो तो गुम हो गया इसलिए। इसके अलावा मैं एपिक वीआरसी सीएससी से संग्रहित कर, करूंगा या करूंगी। आपको आगे इसमें अंदर आपको बताना है कि आप किसके द्वारा एपिक जो है वो स्वीकार करोगे, यानी आपको कौन दे। यदि आप डाक से मंगवाना चाहते हो तो कॉलम नंबर दो पर आप टिक कर दें। इसके अलावा BLO से प्राप्त करना चाहते हो तो या नंबर तीन पे क्लिक कर दे। आगे आवेदक के हस्ताक्षर जो है यहाँ पर किए जाएंगे। इसके अलावा आप दो बॉक्स दे पा रहे हो, उस बॉक्स में से किसी एक पर आपको निशान लगाना है। मैं एतद द्वारा अपना विकृत पुराना कार्ड वापस करता करती हूँ। यदि आपके पास अभी है और आप वापस दे रहे हो तो कॉलम नंबर वन पे निशान करना है। यदि आपका गुम हो गया तो आपको कॉलम नंबर दो पर निशान करना है और आपको बताना है कि जब भी मुझे ये दोबारा कार्ड मिल जाता है तो मैं उसको वापस जमा करा दूंगा। उसके बाद दिनांक और स्थान आपको सामने वाले कॉलम में लिखना है। दोस्तों आपको इतना ही भरना है। आगे जो है आधिकारिक इस्तेमाल के लिए है और सबसे नीचे आप देख पा रहे हो निर्वाचक द्वारा आर इपिक की अभी स्वीकृति, तो नीचे इसके आपको हस्ताक्षर और अंगूठे का निशान लगाना है दोस्तों। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि इस प्रकार के वीडियो मैं अपने चैनल पर लाता रहता हूं। साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर देना दोस्तों, क्योंकि जो भी आगामी वीडियो आएगा वो आप तक सीधा नोटिफिकेशन के द्वारा पहुंच जाएगा। साथ ही वीडियो को लाइक करना और अपने कीमती सुझाव जो है मुझे कमेंट के रूप में लिख भेजना है। दोस्तों वीडियो को शेयर करना मत भूलना। जय हिंद, जय भारत।